Kingdom-फंजाई, यह हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म का एक यूनिक किंगडम है। ये मार्फोलॉजी तथा हैबिटेट में ग्रेट डाइवर्सिटी दिखाते हैं। आप लोगों ने मॉइस्ट ब्रेड तथा सड़े फलों पर फंगी अवश्य देखा होगा। खाया जाने वाला कॉमन मशरूम और टोड स्टूल भी एक फंगस ही है। मस्टर्ड लीव्स पर दिखने वाले वाइट स्पॉट एक पैरासिटिक फंगस द्वारा होता है। कुछ यूनिसेलुलर फंगी जैसे यीस्ट ब्रेड तथा बियर बनाने में यूज होते हैं। कुछ फंजाई प्लांट तथा एनिमल में डिजीज उत्पन्न करते हैं, जैसे वीट में जो रस्ट लगता है वो पक्सीनिया के द्वारा होता है। कुछ फंजाई एंटीबायोटिक्स के सोर्स होते हैं, जैसे पेनिसिलिन, और ये पेनिसिलियम से पाया जाता है। फंजाई कॉस्मोपॉलिटन होते हैं, ये एयर, वाटर, सॉइल तथा प्लांट व एनिमल के ऊपर पाए जाते हैं। ये वार्म और ह्यूमिड स्थानों में ग्रो करना पसंद करते हैं। हम अपने भोजन को रेफ्रिजरेटर में क्यों रखते हैं, एक क्वेश्चन पूछा गया है NCERT में, और इसका आंसर है क्योंकि अपने भोजन को बैक्टीरिया और फंजाई से ख़राब होने से बचाने के लिए। यूनिसेलुलर यीस्ट को छोड़कर फंजाई फिलामेंटस होते हैं, मतलब बस यूनिसेलुलर एक ही है यीस्ट, और इसे छोड़कर सभी फंजाई जो हैं फिलामेंटस होते हैं। उनकी बॉडी में एक लॉन्ग सिलेंडर थ्रेड लाइक संरचना होती है जिसे हाइफी कहते हैं। हाइफी के नेटवर्क को माइसेलियम कहते हैं। कुछ हाइफी में सेप्टा नहीं होते हैं, एक कंटिन्यूअस ट्यूब जैसे होते हैं जिसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म भरा होता है। ऐसे हाइफी को सिनोसिटिक हाइफी कहते हैं। अधिकतर हाइफी में सेप्टा या क्रॉस वॉल्स होती है। फंजाई की सेल वॉल काइटिन तथा पॉलीसैकेराइड की बनी होती है, लेकिन मेनली काइटिन ही होती है। अधिकतर फंजाई हेटेरोट्रॉफिक होते हैं और ये सैप्रोफाइट हो सकते हैं जो डेड सबस्ट्रेट से सॉल्युबल ऑर्गेनिक मैटर एब्जॉर्ब करते हैं। मतलब मोस्टली जो फंजाई होते हैं वो हेटेरोट्रॉफिक ही होते हैं। और कुछ सैप्रोफाइट्स होते हैं, मतलब जो डेड सबस्ट्रेट से सॉल्युबल ऑर्गेनिक मैटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और कुछ पैरासिटिक फंगस होते हैं, ये लिविंग प्लांट और एनिमल पर डिपेंड रहते हैं। कुछ सिम्बियंट फंगस होते हैं जैसे लाइकेन, यह इसमें फंजाई और अलगी का एसोसिएशन होता है तथा माइकोराइजा दूसरा वाला है जिसमें फंजाई और रूट ऑफ हायर प्लांट्स होती है। और फिर अब इसमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है, तीन टाइप का रिप्रोडक्शन होता है फंजाई में। पहला वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, जिसमें से कि ये भी तीन प्रकार से होता है। फ्रेगमेंटेशन होता है, इसमें फिजन होता है और बडिंग होता है। दूसरा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यह स्पोर द्वारा होता है जिन्हें कोनिडिया या स्पोरेंजियो स्पोर या जू स्पोर कहते हैं। और तीसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा होता है, इसमें ऊ स्पोर, एस्को स्पोर और बेसिडियो स्पोर द्वारा होता है।
फिर से सुन लीजिए, रिप्रोडक्शन फंजाई में तीन प्रकार से होता है मेनली, जिसमें पहला वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है और फिर इसमें भी तीन प्रकार से होता है, पहला फ्रेगमेंटेशन, दूसरा फिशन, तीसरा बडिंग द्वारा। फिर दूसरा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, यह स्पोर द्वारा होता है, जिन्हें कोनिडिया या स्पोरेंजियोस्पोर कहते हैं या जू स्पोर कहते हैं। तीसरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, यह ऊ स्पोर, एस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर द्वारा होता है। विभिन्न स्पोर डिस्टिंक्ट स्ट्रक्चर में प्रोड्यूस होते हैं, जिन्हें फ्रूटिंग बॉडीज कहते हैं। सेक्सुअल साइकिल में तीन स्टेप होते हैं, ठीक है। पहला प्लाज्मोगेमी, इसमें दो मोटाइल या नॉन मोटाइल गैमेट के प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन होता है। फिर दूसरा कैरियोगेमी स्टेप आता है, इसमें दो न्यूक्लियाई के बीच फ्यूजन होता है। फिर तीसरा मियोसिस आता है, यह जाइगोट में होता है, जिससे हैप्लाइड स्पोर उत्पन्न होते हैं, इसीलिए कहते हैं फंजाई में हैप्ला जाइगोटिक मियोसिस होती है, इसीलिए इसके स्पोर हैप्लाइड होते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कंपेटेबल मेटिंग के समय दो हैप्लाइड हाइफी पास पास आते हैं। फंजाई में दो हैप्लाइड सेल्स के फ्यूज होने के तुरंत बाद डिप्लाइड सेल, जो कि टू एन होती है, बन जाती है। लेकिन कुछ अदर फंजाई कुछ अदर फंजाई जैसे कि एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में एक इंटरवेनिंग मतलब मध्यवर्ती dikaryotic stage N plus N N plus N two nuclei per cell होती है। इस कंडीशन को डाइकैरियन तथा इस फेज को डाइकैरियोफेज कहते हैं। डाइकैरियोफेज बेसिकली आप बैड याद कर लीजिए, बैड, ठीक है। बी से बेसिडियोमाइसिटीज, ए से एस्कोमाइसिटीज, डी से डाइकैरियोफेज, ठीक है। बाद में पेरेंटल न्यूक्लियाई फ्यूज हो जाते हैं तथा सेल्स डिप्लाइड हो जाती है। फंजाई फ्रूटिंग बॉडीज बनाती हैं, जिसमें रिडक्शन डिवीजन होता है, जिससे हैप्लाइड स्पोर बनते हैं। माइसेलियम की morphology, mode of spore formation तथा फ्रूटिंग बॉडीज के आधार पर फंजाई को चार क्लासों में बांटा गया है, जिसमें पहला है फाइकोमाइसिटीज, दूसरा एस्कोमाइसिटीज, तीसरा बेसिडियोमाइसिटीज और चौथा ड्यूट्रोमाइसिटीज। आप समझ लीजिए Kingdom-फंगी को चार क्लास में बांटा गया है और वो बेसिस है इसका, उसकी माइसेलियम की मार्फोलॉजी क्या है, उसका स्पोर बनाने का मोड क्या है और उसकी फ्रूटिंग बॉडीज कैसी है, ठीक। अब इसमें से आइए फाइकोमाइसिटीज के बारे में पढ़ा जाए। फाइकोमाइसिटीज ये एक्वेटिक हैबिटेट और डिकेइंग वुड पर तथा मॉइस्ट एंड डैम्प प्लेसेस या प्लांट पर ऑब्लिगेट पैरासाइट के रूप में रहते हैं। इन्हें अल्गल फंजाई भी कहते हैं। इनका माइसेलियम एसेप्टेट और सिनोसिटिक होता है।
इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जू स्पोर जो कि मोटाइल होता है या एप्लेनोस्पोर जो कि नॉन मोटाइल होता है के द्वारा होता है। ये स्पोर्स, इनमें जो स्पोर बनता है एंडोजिनसली बनता है और स्पोरेंजियम में उत्पन्न होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो गैमेट के फ्यूजन को, दो गैमेट के फ्यूजन के द्वारा जाइगोस्पोर बनता है, मतलब जाइगोस्पोर तब बनता है और जब दो गैमेट फ्यूज होते हैं और यह सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बनता है। एक गैमेट आइसोगैमस मतलब सिमिलर इन मार्फोलॉजी, एन आइसोगैमस या ऊगैमस जो कि डिसिमिलर हो सकते हैं। एग्जाम्पल इसका है म्यूकर जी को, जो कि फंग NCERT में दिया हुआ है, राइजोपस जिसे ब्रेड मोल्ड कहते हैं, जिसे ब्रेड मोल्ड कहते हैं, और अल्बिगो जो कि पैरासिटिक फंजाई है मस्टर्ड के ऊपर। और फिर दूसरा क्लास है इसका एस्कोमाइसिटीज। इन्हें कॉमनली सैक फंजाई कहते हैं। ये अधिकतर मल्टी सेलुलर होते हैं जैसे कि पेनिसिलियम, या रेयरली यूनिसेलुलर होते हैं, मतलब कभी-कभी यूनिसेलुलर होते हैं जैसे कि ईस्ट जिसका साइंटिफिक नेम है सैक्रोमाइसिजी, सैक्रोमाइसीज। ये सैप्रोफिटिक डिकम्पोजर्स, पैरासिटिक या कोप्रोफिलस होते हैं। कोप्रोफिलस मतलब गोबर पर उगने वाले होते हैं। इनका माइसेलियम ब्रांच्ड और सेप्टेट होता है। एसेक्सुअल स्पोर कोनिडिया होते हैं जो स्पेशल माइसेलियम पर एक्सोजिनसली प्रोड्यूस होते हैं। स्पेशल माइसेलियम को कोनिडियोफोर्स कहते हैं। कोनिडिया जर्मिनेट होकर माइसेलियम बनाते हैं। सेक्सुअल स्पोर को एस्कोस्पोर कहते हैं और एस्कोस्पोर जो है सैक लाइक एसआई सिंगुलर फॉर्म में इसे एस्कस बोलते हैं। एंडोजिनसली, उसी में एंडोजिनसली उत्पन्न होते हैं, ठीक है। एसआई व्यवस्थित होकर डिफरेंट टाइप की फ्रूटिंग बॉडीज बनाते हैं जिन्हें एस्कोकार्प कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है एस्परजिलस, क्लेविसेप्स, न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा को ड्रोसोफिला प्लांट किंगडम कहते हैं, एडिशनल जानकारी है। न्यूरोस्पोरा का बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में अधिक यूज होता है। मेनी मेंबर जैसे मोरल एंड ट्रफल खाए जाते हैं तथा इन्हें डेली डेलिकेसीज मतलब ये बहुत जायकेदार होते हैं तो इन्हें खाया जाता है, इनका डिश बनाया जाता है। अब आइए बेसिडियोमाइसिटीज के बारे में पढ़ा जाए। इनमें कॉमनली मशरूम, ब्रैकेट फंजाई या पफबाल आते हैं। ये सॉइल लॉग्स और ट्री स्टम्प्स तथा लिविंग प्लांट्स के अंदर पैरासाइट के रूप में ग्रो करते हैं, जैसे रस्ट एंड स्मट। इनका माइसेलियम ब्रांच्ड और सेप्टेट होता है। जनरली इसमें एसेक्सुअल स्पोर नहीं पाए जाते हैं। ये याद रखने वाली बात है कि बेसिडियोमाइसिटीज में एसेक्सुअल स्पोर नहीं पाए जाते हैं, लेकिन फ्रेगमेंटेशन द्वारा वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कॉमन होता है।
सेक्स आर्गन इनमें एब्सेंट होते हैं, लेकिन दो वेजिटेटिव सेल्स का, लेकिन दो वेजिटेटिव सेल्स या सोमैटिक सेल्स के फ्यूजन द्वारा प्लाज्मोगेमी होती है। ये दोनों सेल्स डिफरेंट स्ट्रेन्स या जीनोटाइप की होती हैं। फ्यूजन के बाद बनने वाली स्ट्रक्चर डाइकैरियोटिक होती है, जिससे अल्टीमेटली बेसिडियम बनते हैं। बेसिडियम में कैरियोगेमी तथा मियोसिस होती है तथा चार बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं। इसमें चार बेसिडियोस्पोर बनते हैं। मियोसिस के द्वारा वैसे भी चार सेल बनती है तो चार बेसिडियोस्पोर बन गए। बेसिडियम प्लूरल फॉर्म में बेसिडिया, पर बेसिडियोस्पोर एक्सोजिनसली प्रोड्यूस होते हैं। इसमें याद रखने वाली बात है कि बेसिडियोस्पोर जो होते हैं एक्सोजिनसली प्रोड्यूस होते हैं। बेसिडिया फ्रूटिंग बॉडीज में लगे रहते हैं जिसे बेसिडियोकार्प कहते हैं। और बेसिडियोमाइसिटीज का एग्जाम्पल अगेरिकस जिसे मशरूम कहते हैं, अस्टिलेगो जिसे स्मट कहते हैं, पक्सीनिया जिसे रस्ट फंगाई कहते हैं या रस्ट फंगस कहते हैं। अब इसका चौथा क्लास है ड्यूट्रोमाइसिटीज। इन्हें कॉमनली इम्परफेक्ट फंजाई कहते हैं क्योंकि इनमें केवल एसेक्सुअल या वेजिटेटिव फेज पाई जाती है। जब इन फंजाई की सेक्सुअल फेज की खोज हो जाती है तब उन्हें उचित क्लास में, मतलब जिस क्लास से वो फंजाई बिलोंग करता है उसमें रख दिया जाता है। यह भी पॉसिबल है कि एसेक्सुअल एंड वेजिटेटिव स्टेज को एक नाम दे दिया जाए और उसे ड्यूट्रोमाइसिटीज में रख दे और सेक्सुअल स्टेज को दूसरे क्लास में। बाद में जब उनकी लिंकेज का पता लगा और फंगी की सही पहचान हुई तब उन्हें ड्यूट्रोमाइसिटीज से निकाल लिया गया। एक बार जब ड्यूट्रोमाइसिटीज के मेंबर की परफेक्ट, परफेक्ट मतलब सेक्सुअल स्टेज का पता लग जाता है तब उन्हें एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में सम्मिलित कर लेते हैं। मेनली ड्यूट्रोमाइसिटीज से निकलकर या तो एस्को में जाते हैं या तो बेसिडियो में जाते हैं। ड्यूट्रोमाइसिटीज केवल एसेक्सुअल स्पोर कोनिडिया द्वारा रिप्रोडक्शन करते हैं। इन, इनमें माइसेलियम सेप्टेट और ब्रांच होता है। इनके कुछ मेंबर सेप्रोफाइट्स या पैरास-, पैरासाइट होते हैं। अधिकांश लिटर डिकम्पोजर्स और मिनरल साइक्लिंग में सहायक होते हैं और इसके एग्जाम्पल हैं Alternaria, Colletotrichum and Trichoderma. Thank you.